Hello friends, welcome to our channel technical Atmaram. दोस्तों आज का टॉपिक है कि circuit breaker में Making Current और Breaking Current किसे कहते हैं और दोनों में क्या डिफरेंट है और कौन सा करंट ज़्यादा रहता है या हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों ये आ, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि Making Current और Breaking Current किसे कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसके समझने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा कि हर कोई भी circuit breaker उठा के देख लो आप, उसमें दो कॉन्टैक्ट होते हैं, एक फिक्स्ड कॉन्टैक्ट रहता है और एक मूविंग कॉन्टैक्ट रहता है। ठीक है दोस्तों, जब भी हम breaker को ऑन करेंगे या क्लोज करेंगे उस कंडीशन में क्या होता है कि जो मूविंग कॉन्टैक्ट जो रहता है वो फिक्स्ड कॉन्टैक्ट के पास आके दोनों आपस में अपना कॉन्टैक्ट बना लेते हैं, मतलब कॉन्टैक्ट मेक हो गए। अब इस कंडीशन में जो भी high amount of current flow होगा उसे हम Making Current बोलेंगे दोस्तों, क्योंकि कॉन्टैक्ट मेक हो गए हैं मतलब बन गए, उस टाइम दौरान जो भी करंट फ्लो होगा उसे Making Current कहेंगे दोस्तों। ठीक है, और Breaking Current की बात कहें दोस्तों तो सर्किट जब ब्रेक होता है, ओके, अभी कॉन्टैक्ट मेक हुआ था, अभी ब्रेक होना है, जब ब्रेक होगा तो उस कंडीशन में जो भी high amount of current flow होगा वो हमारा Breaking Current रहेगा दोस्तों। ठीक है दोस्तों, इसके लिए क्या होता है कि हर कोई भी circuit breaker लो, उसमें उसकी एक रेंज जो रहती है, उसके मतलब कंपनी थ्रू जो रेंज दी हुई रहती है कि भाई एक रेंज दी हुई रहती है दोस्तों कि Making Current की इतना कैपेसिटी का हमारा circuit breaker है और Breaking Current की इतनी कैपेसिटी है, Making Current की इतनी कैपेसिटी है। वो रेंज इसलिए दी रहती है दोस्तों क्योंकि उस रेंज तक हमारा जो breaker है वह सेफ है, जिससे हमारा आ, उसके कॉन्टेक्ट भी नहीं जलेंगी और breaker का इंसुलेशन फेल नहीं होगा और सब breaker का प्रोटेक्शन मतलब रहेगा और breaker हमारा सेफ रहेगा। ठीक है दोस्तों, तो इसके लिए उनकी जो रेंज रहती है उसके अंतर्गत ही हमारा जो भी आ, मतलब जितना भी करंट फ्लो होगा उसके अंतर्गत ही रहना चाहिए। अगर उससे और हो जाता है तो हमारा breaker के प्रोटेक्शन के हिसाब से हमारा breaker जो है उसको सर्किट को ब्रेक कर देगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इसको समझने के लिए अभी हम क्या करते हैं कि हमारा जो Breaking Current जो रहता है, ठीक है दोस्तों, Breaking Current का जो हमारा जो आ, मतलब जो रहता है रेटिंग, Breaking Current जो भी है तो उसका जितना भी हाई अमाउंट ऑफ करंट जो फ्लो होता है उसका टू टाइम्स रहता है, टू टाइम्स रहता है। ठीक है, वो हमारा Breaking Current की कैपेसिटी हम इस तरह से उसको शो करते हैं। ठीक है, लेकिन Making Current में क्या होता है Breaking current का 2.55 टाइम्स हमारा Making current रहता है दोस्तों, ठीक है। मतलब जितना भी Breaking current रहेगा उसका 2.55 टाइम्स हमारा Making current रहेगा, ठीक है दोस्तों। इसके लिए क्या होता है दोस्तों, अब उस टॉपिक के आते हैं जहाँ पे हम ये समझना है कि दोनों में किस में करंट ज़्यादा फ्लो होता है, ठीक है दोस्तों। थोड़ा टफ टॉपिक है, सॉरी सॉरी थोड़ा टफ क्वेश्चन है, बट उसमें हम आते हैं कि उसमें अगर एक नज़रिए से हम देखा जाए तो जैसे कोई फॉल्ट आ गया, कोई भी फॉल्ट हमारे breaker में आ गया, okay, high amount of current flow होना चालू हो गया, उस कंडीशन में क्या होगा कि हमारा जो breaker है वो ट्रिप हो जाएगा, ओके। लेकिन ऐसे कंडीशन में अगर हमने उस फॉल्ट को एक्नॉलेज नहीं किया और फिर से हमने breaker को चालू करने की कोशिश की, ओके, एग्जाम्पल के लिए अगर फॉल्ट breaker ट्रिप हो गया और हमने उसी कंडीशन में अगर breaker ऑन किया तो जितना भी हाई अमाउंट ऑफ करंट रहेगा उसके अंतर्गत, ओके, जो सर्किट को ब्रेक किया जिसने, ओके, ट्रिप किया ड्यूरिंग, मतलब सर्किट को ब्रेक हुआ ना अभी, जब हाई करंट फ्लो उसका breaker ट्रिप हुआ तो वो Breaking current हुआ, तो उसका 2.55 टाइम्स हमारा Making current रहेगा उस कंडीशन में जब हम breaker क्लोज करेंगे, ओके। तो जैसे हमारा मान लो 30 किलो एम्पियर का हमारा Breaking current है, ओके, तो उस टाइम पे जब हम breaker ऑन करेंगे स्टार्टिंग में, है ना, तो उस टाइम पे कितना अमाउंट ऑफ करंट फ्लो होगा, तो 30 Breaking current हमारा 30 किलो एम्पियर है, तो उसका 2.55 टाइम्स हमारा Making current होगा, तो वो एटलीस्ट 100 किलो एम्पियर के ऊपर जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा Making current होगा। इसी कारण से दोस्तों जो हमारा Making current है वो Breaking current से ज़्यादा रहता है, ठीक है दोस्तों, या हो सकता है, ओके। तो दोस्तों ये सिंपल सा एक उदाहरण था। अगर दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, जिससे क्या है कि मेरा जितनी भी आने वाली वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा दोस्तों, कौन से टॉपिक, मतलब कोई भी टॉपिक मेरे को सजेस्ट ज़रूर कीजिएगा जिसके ऊपर मैं आपको अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए बनाता रहूँ, ठीक है दोस्तों, जिससे मेरा मोटिवेशन भी बढ़े। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।